नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Abhay Singh fearless world में स्वागत है। मैं हूं आपका फ्रेंड अभय और आज आपके लिए लाया हूं लिमिट ऑफ फ्लेमेबिलिटी या explosive limit. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो लोग भी गैस एरिया में काम कर रहे हैं उनको पता होना चाहिए कि explosive limit क्या होता है, क्योंकि गैस एरिया में ज़्यादा आग लगने का चांस रहता है। तो हम लोग ये ऑयल एंड गैस का सेशन स्टार्ट किए हैं, तो उसमें ये बहुत ज़रूरी है कि आपको पता हो सारे गैसेस का explosive limit क्या होता है। तो आइए टुडे टॉपिक्स है कि लिमिट ऑफ फ्लेमेबिलिटी क्या होता है, explosive limit यानी कि इसमें अपर और लोअर फ्लेमेबिलिटी लिमिट क्या होता है। हम कुछ गैसेस का अपर और लोअर explosive limit देखेंगे जिससे कि आपको क्लियरिटी मिले कि, और उसके बाद हम जानने वाले हैं कि अपर और लोअर explosive limit रीच हो गया कि नहीं। इसके लिए gas detector का यूज़ करते हैं, तो ये रीडिंग कैसे शो करता है और इसका क्या मतलब होता है। तो हम इन चारों टॉपिक इसमें कवर करने वाले हैं। तो आइए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं लिमिट ऑफ फ्लेमेबिलिटी, ये क्या होता है। तो आप जानते हैं जब ज़्यादा फ्यूल हो जाएगा और ऑक्सीजन कम हो जाएगा, यानी कि एयर कम हो जाएगा, तब भी आग नहीं लगेगा, और अगर फ्यूल कम बहुत हो गया तब भी आग नहीं लगेगा। जैसे अगर आपके घर में एलपीजी का लीकेज हो गया, आपको स्मेल आता है कि लीकेज हो गया है, फिर भी आप आग लगाते हैं, नहीं लगता है। क्या रीज़न है? क्योंकि वहाँ जो एलपीजी का concentration है बहुत ही कम है। और एलपीजी आप पूरा खोल देते हैं, खोलने के बाद रूम अगर बंद रहता है तो उसमें concentration बढ़ जाता है, तब आग लग पाता है। अगर पूरे घर में केवल एलपीजी ही हो और आप उसमें माचिस की तिल्ली लगाते हैं या स्पार्क उसको मिलता है जलने के लिए, तब भी वो नहीं जलेगा। तो आपने देखा कि अगर कम फ्यूल हुआ तब भी आग नहीं पकड़ रहा है, ज़्यादा फ्यूल हो गया तब भी आग नहीं पकड़ रहा है। तो ये बीच के रेंज को हम लोग बोलते हैं फ्लेमेबिलिटी रेंज, है ना। Explosive limit जो है लोअर और अपर होता है। तो ये क्या होता है, extreme of fuel to air ratio between which the mixture is combustible, है ना, लिमिट ऑफ फ्लेमेबिलिटी कहते हैं। तो आइए जानते हैं कि आग पकड़ने के लिए आपको तीन चीज़ की आवश्यकता है, ऑक्सीजन का, हीट का और फ्यूल का। तो हीट तो स्पार्क से मिल जाएगा या कोई भी हॉट जॉब कर रहे हैं आपको मिल जाएगा, लेकिन ये मिक्सचर जरूर होना चाहिए, यानी कि फ्यूल और ऑक्सीजन का मिक्सचर प्रॉपर होना चाहिए, तब भी जाके उस रेंज में होना चाहिए, तब भी जाके फायर होगा। तो आइए जानते हैं कि लोअर फ्लेमेबिलिटी लिमिट और अपर फ्लेमेबिलिटी लिमिट क्या होता है। इसको शॉर्ट में एल एफ एल और यू एफ एल हम कहते हैं। तो लोअर फ्लेमेबिलिटी लिमिट होता है लोवेस्ट concentration. किसका लोवेस्ट concentration? ये फ्यूल का, ठीक है ना। और इसको हम किसमें मेजर करते हैं? परसेंटेज में। ये गैस का या vapor का हो सकता है concentration, जो कि capable of producing flash of fire in the presence of ignition source, है ना।
तो ये हुआ हमारा लोअर flammability लिमिट और अपर क्या हो गया कि हाईएस्ट कंसंट्रेशन, ठीक है ना, किसमें, एयर में, जिसमें आग लग सकता है अगर हम सोर्स ऑफ इग्निशन दें, यानी कि जैसे आर्क दे, फ्लेम दे, हीट दें, इसको बोलते हैं अपर flammability लिमिट। इसको हम आगे देखें, देखेंगे जिसमें आपको क्लियर हो जाएगा। ये आप पिक्चर जो देख रहे हैं ये एक, मान लेते हैं कि एक कंटेनर है, ये एक बड़ा सा कंटेनर है यहाँ से यहाँ तक, और इसमें हम एयर और फ्यूल के रेशियो को चेंज कर रहे हैं, ठीक है ना। अभी आप देखिए यहाँ पे इसको अगर फ्यूल अगर यहाँ तक हो भरा हो, फ्यूल अगर यहाँ तक भरा हो, मान लेते हैं कि ये कितना परसेंट है, तो मान लेते हैं ये थर्टी परसेंट है, तो इसको बोलेंगे insufficient fuel for combustion to occur. बहुत ही इनसफिशिएंट फ्यूल है, इसमें आग नहीं लग सकता है। इसी को बोलते हैं लोअर explosive limit. अगर थर्टी परसेंट इस कंटेनर में फ्यूल है तो बाकी सेवेंटी परसेंट क्या होगा, एयर होगा, क्योंकि इन्वायरमेंट में क्या रहता है, एयर, यानी कि उसमें भी ऑक्सीजन परसेंटेज रहता है। तो थर्टी परसेंट फ्यूल और सेवेंटी परसेंट ये मान लेते हैं कि ये क्या है, इनसफिशिएंट फ्यूल है यहाँ पे। इसके जब थर्टी परसेंट से ज़्यादा अगर फ्यूल इसमें हम डालेंगे तभी आग लगेगा। तो थर्टी परसेंट से ज़्यादा यानी कि मान लेते हैं अगर ये सिक्सटी परसेंट यहाँ पे, ये सिक्सटी परसेंट है, यहाँ सिक्सटी परसेंट फ्यूल हो गया, तो बाकी क्या बचा, फोर्टी परसेंट एयर, ठीक है ना। तो ये दोनों, अगर ये दोनों मिक्सचर बनेगा तब भी जाके यहाँ पे आग लगेगा। अगर यह सिक्सटी परसेंट से जैसे ही ज़्यादा हुआ, यानी कि फ्यूल अब सिक्सटी वन परसेंट हो गया, तो बाकी कितना बचेगा, थर्टी नाइन परसेंट एयर, इसमें आग नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि अपर क्रॉस हो गया। और वहीं यहाँ थर्टी लोअर लिमिट है, अगर ट्वेंटी एट परसेंट अगर ये हो गया और बाकी का जो है यानी कि सेवेंटी टू परसेंट एयर हो जाएगा, इसमें भी आग नहीं लगेगा। तो आप समझ गए होंगे कि लोअर explosive limit और अपर explosive limit का मतलब क्या होता है, किस रेंज में इसमें एक्सप्लोजन होगा यानी कि आग पकड़ेगा, उस रेंज को एक्सप्लोसिव रेंज बोलते हैं। और जो लिमिट है, जो minimum, उसको लोअर explosive limit, और जो ज़्यादा वाला है ये उसको अपर explosive limit. आपको ये टेबल देखने के बाद क्लैरिटी मिल जाएगी, example of flammable limit in air, ठीक है ना। हम गैस का और वेपर फ्रॉम लिक्विड का देख रहे हैं। अगर गैस है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन तो गैस फॉर्म में रहता है, तो ये गैस इसका फोर परसेंट जो है लोअर explosive limit है, seventy four percent upper explosive limit है। यानी कि अगर एयर में ये फोर से फाइव हो जाए तब भी आग लगेगा इस रेंज में, यानी कि फाइव परसेंट हो जाए तब भी आग लग जाएगा, फिफ्टी परसेंट हो जाएगा तब भी आग लगेगा, यानी कि फोर से फाइव सेवेंटी फोर के बीच में रहेगा तब भी आग लगेगा। लेकिन जैसे ही ये थ्री हो गया अगर एयर में तो आग नहीं लगेगा। जैसे ही सेवेंटी फोर से ये सेवेंटी फाइव हो जाएगा तो एयर कितना बचेगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है ना। अब इसमें आग नहीं लगेगा।
तो आप देख रहे हैं कि इसका क्या इंपॉर्टेंस है। कार्बन मोनोऑक्साइड ये भी एक flammable है, इसका रेंज होता है 12.5 से 74 पॉइंट के बीच में, इसी रेंज के बीच में आग लगेगा। और ये अगर concentration इससे कम हो जाए तब भी आग नहीं लगेगा, इससे ज़्यादा हो जाए तब भी आग नहीं लगेगा। उसी प्रकार अगर पेट्रोल देखें, पेट्रोल का vapor बनता है, अगर घर में आपके स्टोर किया है तो पेट्रोल का लोअर explosive limit 1.4, इससे ज़्यादा होगा तब भी नहीं लगेगा और इससे कम होगा तब भी नहीं लगेगा। तो इस तरह का आप देख रहे हैं अलग-अलग gases का, अलग-अलग वेपर्स का flammable limit अलग-अलग है। तो अगर आपको flammable limit मालूम है तो आप आग लगने से बचा सकते हैं। लेकिन आप कैसे मालूम करेंगे concentration अभी कितना है, उसके लिए आपको gas detector का यूज़ करना पड़ेगा। और ये gas detector हर एक गैस प्लांटों में आपको देखने को मिलेगा। और आजकल gas detector ये मल्टी gas detector आ रहे हैं, जिसमें एक ही detector में आपको कई तरह के गैस को मॉनिटर कर सकते हैं। मैंने इसे इस मॉडल को यूज़ किया है। इसमें आप देख रहे हैं एच टू एस भी मेजर करेगा, सी ओ परसेंटेज भी मेजर करेगा और ऑक्सीजन परसेंटेज भी मेजर करेगा और साथ में लोअर explosive limit भी मेजर करेगा। तो इसमें केवल लोअर ही क्यों दे रहा है? क्योंकि आग लगने के लिए लोअर के बाद ही आग लगेगा। तो हमें लोअर तक पहुंचने के लिए पता करना पड़ेगा कि हमने लोअर तक पहुंच गए कि नहीं, क्योंकि लोअर जैसे ही पहुंचेंगे उसके बाद आग लग जाएगा। तो हमें लोअर तक नहीं पहुंचना है। इसके लिए यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अभी LEL जो है परसेंटेज जीरो शो कर रहा है, ठीक है। तो ये जीरो से जैसे ही हंड्रेड रीच होगा, यानी कि इसका लोअर explosive limit आप पहुंच गए हैं, अब कभी भी आग लग सकता है। तो खासकर गैस कंपनियों में जहाँ पे गैस है, ऑयल एंड गैस है, तो ऐसे जगहों पे ये vapor हमेशा चारों तरफ रहता है, ये गैस के फॉर्म में हमेशा रहता है इन्वायरमेंट में। तो वहाँ आपको इस gas detector का यूज़ करके अगर कोई आप हॉट जॉब करते हैं, किसी तरह का स्पार्क आने का चांस है आपके जॉब में और आसपास ऐसा मिक्सचर भी है, तो आप पहले मेजर करेंगे कि वहाँ पे एक्सप्लोस वहाँ पे लोअर explosive limit कितना शो कर रहा है इस detector में। अगर ये detector जीरो शो कर रहा है यानी कि आप काम कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पे गैस है ही नहीं। और अगर टेन परसेंट शो कर रहा है मतलब कि आप ये टेन परसेंट है लेकिन इसको पहुँचने के लिए और नाइन्टी परसेंट चाहिए, यानी कि और गैस आएगा तब ये बर्न फायर होगा। तो आपको जैसे ही हंड्रेड परसेंट रीच हो जाए आपको काम नहीं करना, उसके पहले ही काम नहीं करना है। एक्चुअली में ये जी, जीरो परसेंट अगर gas detector शो कर रहा है कि लोअर explosive limit है, अगर ये जीरो रीडिंग यहाँ पे जीरो रीडिंग शो कर रहा है तभी आपको काम करना है। कई कंपनियों में ये टेन परसेंट तक काम करते हैं, और कई कंपनियों का स्टैंडर्ड है कि नहीं जीरो परसेंट होगा तभी हम कोई हॉट जॉब करेंगे। ये gas detector काफ़ी हेल्प करता है फायर को रोकने के लिए। तो आई होप आप इस वीडियो को एंजॉय किए होंगे और आपको सारे टॉपिक्स क्लियर हो गए होंगे। फिर भी आपके मन में डाउट है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको इस तरह का वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। Thanks thanks for watching.